नमस्कार, आदाब, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। सबसे पहले देखते हैं सुर्खियां। यूपी में बढ़ती महंगाई, गरीबी, भुखमरी, मगर BJP को चाहिए मंदिर। UN Human Rights आयोग ने किया परवेज खुर्रम की गिरफ्तारी का विरोध। संसद के अंदर अभी तक बंद है मीडिया की एंट्री। छोटे देशों को वैक्सीन न देने का ही नतीजा है ओमिक्रॉन वेरिएंट। सबसे पहले बात Uttar Pradesh की। चुनावों से ठीक पहले देश के सबसे बड़े राज्य में सांप्रदायिकता की चिंगारी लगाने का काम शुरू हो गया है। अब तक ऐसे बयान, ऐसे काम सिर्फ हिंदुत्ववादी संगठन कर रहे थे, मगर अब इसमें आधिकारिक तौर पर सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी भी आ गई है। गुरुवार को यूपी के उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya ने ट्वीट करते हुए लिखा, काशी अयोध्या में भव्य मंदिर निर्माण जारी है, मथुरा की तैयारी है। सुनते हैं कि इस पर क्या कहना है वरिष्ठ पत्रकार Abhisar शर्मा का।
तो Uttar Pradesh के चुनावों की सरगर्मियां तेज हैं और भारतीय जनता पार्टी लगातार तापमान बढ़ा रही है और न सिर्फ तापमान बढ़ा रही है दोस्तों, बल्कि सांप्रदायिक तापमान को भी किसी तरह से बढ़ाया जा रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि मथुरा में पिछले तीन दिनों में तापमान बढ़ गया है और तनाव बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि नारायणी सेना नाम के एक हिंदुत्ववादी संगठन ने यह धमकी दी है कि भगवान श्री कृष्ण की मूर्तियां वहां के शाही ईदगाह पर जो है लगाई जाएंगी। ये जो है वहां की स्थानीय पुलिस के लिए बहुत बड़े सिरदर्द का सबब बन गई है और खुद वहां की पुलिस कह रही है कि ऐसी कोई इजाजत ना हमने दी है और ना हम ऐसी कोई इजाजत देने वाले हैं। पुलिस जो है कुछ दिनों पहले फ्लैग मार्च करते हुए भी दिखाई दी थी। मगर मुद्दा यहां पर यह है कि क्या यह बयान सिर्फ नारायणी सेना दे रही है या इसके पीछे भारतीय जनता पार्टी की ताकत भी है और भारतीय जनता पार्टी की सोच भी है? क्या नारायणी सेना जो है वो सिर्फ बहाना है और इसके पीछे असली सोच भारतीय जनता पार्टी की है जो कि Uttar Pradesh में सत्ता में है? आपको गौर करना पड़ेगा कि इस मुद्दे पर राज्य के उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya ने क्या कहा है। आपके स्क्रीन पर उनका वो बयान, उनका वो ट्वीट जिसमें वो कह रहे हैं कि अयोध्या और काशी तो हो गया, अब मथुरा की बारी है। अब इन दोनों बयानों की तुलना कीजिए। एक तरफ वो कह रहे हैं मथुरा जो है वो बाकी है, दूसरी तरफ एक हिंदुत्ववादी संगठन मथुरा में तनाव पैदा कर रहा है शाही ईदगाह पर भगवान श्री कृष्ण की मूर्तियां जो है लगाने के लिए। अब तक हम ये सोच रहे थे कि माहौल को उग्र किया जाएगा बेवजह जिन्ना तालिबान जैसे मुद्दों का जिक्र करके, और आप जानते हैं कि मुख्यमंत्री Adityanath अपनी हर रैली में जिन्ना को याद करना नहीं भूल रहे। यहां तक कि वो कैराना गए थे, कैराना में वहां मंच पर उनके साथ मुजफ्फर दंगों में जो एक अहम किरदार था सुरेश राणा, जो कि उनके मंत्री थे, वो हमें मुजफ्फरनगर दंगों की याद दिला रहे थे। यानी कि पश्चिमी Uttar Pradesh में भारतीय जनता पार्टी का जो तेवर है, जो स्ट्रैटेजी है, जो रणनीति है, वो बिल्कुल साफ तौर पर दिखाई दे रही है कि माहौल को किसी तरह से उग्र किया जाए, क्योंकि पश्चिमी Uttar Pradesh ने किसान ने इनकी कमर तोड़ दी है। किसानों की वजह से अब जाट और मुस्लिम जो है वो एक बार फिर साथ आ रहे हैं। अल्लाह अकबर और हर हर महादेव के नारे एक बार फिर एक साथ लगाए जा रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के लिए यह जो है चिंता का सबब बना हुआ है। इसलिए पहले मुख्यमंत्री Adityanath कैराना जाते हैं, वहां पर संवेदनशील बयान देते हैं और अब Mathura में नए सिरे से तनाव पैदा किया जा रहा है। और यह तनाव, डर की बात यह है कि और बढ़ने वाला है, क्योंकि आप जानते हैं 6 दिसंबर को बाबरी गिराया गया था और उससे पहले हिंदुत्ववादी संगठन जो हैं वो लगातार तापमान बढ़ा रहे हैं। मगर सबसे अफसोसजनक बात यह कि एक तरफ Uttar Pradesh पुलिस जो है वो संघर्ष कर रही है कि हालात को काबू में पाए जाएं, मगर दूसरी तरफ उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya जो हैं एक ऐसा बयान दे रहे हैं जो कि ऐसे मौके पर देने की जरूरत नहीं है।
मौर्य के इस सांप्रदायिक ट्वीट का जवाब देते हुए विपक्षी पार्टियों ने यही कहा है कि इस बार BJP का कोई मंत्र, कोई नारा बचा नहीं सकता। सोचने वाली बात यह है कि तेजी से बढ़ती महंगाई, कोरोना की तीसरी लहर की दस्तक, राज्य में फैलती भुखमरी और गरीबों के बीच भारतीय जनता पार्टी चाहती क्या है, उसके लिए क्या ज़रूरी है? मंदिर का निर्माण। अब चलते हैं Kashmir. पिछले हफ्ते Kashmir से गिरफ्तार किए गए जाने माने मानव अधिकार कार्यकर्ता ख़ुर्रम परवेज़ के समर्थन में अब संयुक्त राष्ट्र भी आ गया है। खुर्रम की यूएपीए के आरोपों के तहत पिछले बुधवार 22 नवंबर को श्रीनगर से एनआईए ने गिरफ्तारी की थी। Office of UN commissioner of human rights ने उनकी गिरफ्तारी पर चिंता जताई है और भारत सरकार से कहा है कि वो उनके अधिकारों की रक्षा करे। खुर्रम पर एनआईए ने आतंकी संगठनों को फंड देने के गंभीर आरोप लगाए थे और उन्हें श्रीनगर से गिरफ्तार कर दिल्ली भेज दिया था। खुर्रम के परिवार, उनके साथियों और अंतर्राष्ट्रीय अधिकार समूहों ने इन आरोपों को खारिज किया है। वहीं भारत सरकार ने संयुक्त राष्ट्र के मानवाधिकार आयोग के इस बयान का जवाब देते हुए कहा है कि इस बयान में भारतीय सुरक्षा बलों के खिलाफ बेबुनियाद और झूठे आरोप लगाए गए हैं। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने दावा किया है कि भारत में सबके अधिकारों की रक्षा की जाती है और गलत आरोपों पर किसी को गिरफ्तार नहीं किया जाता। अब एक खबर की बात करते हैं जहां सरकार पर मीडिया की आवाज़ को दबाने के आरोप लग रहे हैं। संसद का शीतकालीन सत्र 29 नवंबर से शुरू हुआ, मगर हैरानी की बात है कि लगातार पांचवें सत्र के संसद के सदन के अंदर प्रेस गैलरी में मीडिया को जाने की अनुमति नहीं दी गई है। कुछ ही मीडिया पर्सन्स अंदर अलाउड हैं। देश के सबसे बड़े लोकतंत्र की संसद से ज़्यादातर मीडिया संस्थानों और पत्रकारों को बाहर रखने के इस फैसले पर सरकार की कड़ी आलोचना हो रही है।
इसके खिलाफ आज 2 दिसंबर को प्रेस क्लब ऑफ इंडिया के बाहर लंबे समय से दोनों सदनों की कार्यवाही कवर कर रहे पत्रकारों ने विरोध प्रदर्शन किया और प्रेस की आज़ादी की बात की। बता दें कि कोविड का हवाला देते हुए सिर्फ कुछ पत्रकारों को ही संसद की प्रेस गैलरी और लाइब्रेरी के अंदर जाने की अनुमति दी गई है। प्रेस क्लब ऑफ इंडिया ने सरकार पर मीडिया की आवाज़ को दबाने और लॉटरी सिस्टम के जरिए पत्रकारों को चुनने का आरोप लगाया है। इसके साथ ही कल संसद के नेता प्रतिपक्ष कांग्रेस लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे ने सभापति वेंकैया नायडू को एक खत लिखा, जिसमें इस मसले पर हैरानी जाहिर की कि सभी पत्रकारों को सदर जाने, सदन के अंदर जाने की अनुमति दी जाए। दुनिया में कोविड की तीसरी लहर की आहट दिखने को मिल रही है। इसकी वजह है ओमिक्रॉन वेरिएंट। मगर जब कहते हैं कि ओमिक्रॉन दक्षिण अफ्रीका से आया है, तब हमें ये भी समझने की ज़रूरत है कि इसकी सबसे बड़ी वजह है अविकसित या छोटे देशों को वैक्सीन ना मिलना। समय समय पर ऐसी कई रिपोर्ट हमारे सामने आई हैं जिसमें ये बताया गया है कि कैसे विकसित देश ने वैक्सीन का स्टॉक अपने पास समेट कर रखा हुआ था, मगर छोटे देशों को वैक्सीन नहीं दी जा रही थी। दक्षिण अफ्रीका में अब तक सिर्फ 24% आबादी ही फुली वैक्सीनेटेड हो पाई है। आइए सुनते हैं इस पर वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह का क्या कहना है।
इसी से जुड़ा हुआ सवाल प्रवीर ये है कि जो वैक्सीन है, हम अपने दर्शकों को भी दिखाएंगे कि जो वर्ल्ड मैप है वैक्सीन का, किन देशों में वैक्सीन कितनी आबादी तक पहुंचा है, कितनी आबादी पूरी तरह से कवर हुई है, बूस्टर वैक्सीन की बात है, और उस नक्शे में बहुत साफ दिखाई देता है कि अफ्रीका पूरा का पूरा छूटा हुआ है, वहां पर ध्यान नहीं गया और लंबे समय से तमाम वैज्ञानिक, तमाम लोग जो काम कर रहे थे वो इस बारे में बहुत गंभीर चिंता जता रहे थे कि जो विकसित देश हैं, जिनके पास पैसा है, वे तो अपनी आबादी के लिए खर्च कर रहे हैं, वैक्सीन दे रहे हैं, बूस्टर डोज की बात हो रही है, लेकिन जो हमें नक्शे में दिखाई दे रहा है, नक्शे में साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि अफ्रीका छूटा हुआ है और अफ्रीका के कुछ हिस्सों को आप अगर हटा दें तो बाकी जगह पे तो कहीं दो फीसदी वैक्सीनेशन है, कहीं एक फीसदी वैक्सीनेशन है, और वहीं से ये जो नया म्यूटेशन है यह आया है। इसका क्या संबंध है, ये हम कैसे देखें?
देखिए, इस पर कई विडंबनाएं हमारे सामने दिखती है। जैसे अपने मैप की जिक्र की, आप देखिए यहाँ पर अफ्रीका में, South Africa में ये नस्ल पहली दिखाई पड़ी, तो बड़े तत्परता के साथ उन्होंने ये नस्ल को आइडेंटिफाई किया, सबको बताया। फल क्या हुआ, उन पर जो है इस वक्त बैन लग गई कि वहाँ से कोई आना जाना नहीं कर सकता। तो उनके तो हमने ये नज़रिया दिखाया, ये नहीं कहा कि आपको क्या चाहिए, हमने कहा आप जो है अलग रहिए। तो एक तो विडंबना ये है। दूसरी विडंबना जो है कि देखिए, जदुन उन बहुत सारे ऐसे देश पे अब बूस्टर डोज की बात हो रही है, बूस्टर डोज दी भी जा रही है। और जहाँ पर South Africa में जो वहाँ पर एक उन्नत देश माना जाता है, उस पर छः परसेंट वैक्सीनेट या सात परसेंट पूरी वैक्सीनेशन हुई है, सात और और करीब 20-25 प्रतिशत जो है उनको एक टीका लग चुका है।
हाँ, अधिकतम सात फीसदी दिखाई दे रहा है।
तो मतलब उनकी प्रोटेक्शन बहुत ही कम है। और जैसे आपने जिक्र किया अफ्रीका, जिसकी पॉपुलेशन करीब हमारा बराबर ही है, पूरा अफ्रीका की पॉपुलेशन, तो वहाँ पर उनके कोई उस तरह से छोटा सा एक मुल्क मोरक्को को छोड़ के किसी के पास एक दो तीन परसेंट से ज़्यादा नहीं है। तो ये तो हकीकत है कि अफ्रीका को हमने छोड़ के रखा है, जबकि दो डोज ही सिर्फ नहीं, तीन डोज देने की भी बात हो रही है, तो बच्चों को देने की बात हो रही है उन्नत देश में, जैसे धनी देश जो है अमेरिका हो, चाहे यूरोपियन यूनियन हो, चाहे यूके हो, इन जगहों पे तीन डोज की बात इस वक्त चल रही है, बूस्टर डोज दी जा रही है। हालांकि डब्ल्यू एच ओ बार बार कह चुका है कि अगर अफ्रीका को इस तरह से छोड़ रखेंगे तो यहाँ से नया नस्ल ज़रूर निकलेगा, और नया नस्ल अगर निकलेगा, जैसे कहते हैं ऑल बेट्स आर ऑफ, क्या होगा किसी को नहीं मालूम, क्योंकि नए सिरे से हमको देखना पड़ेगा इसके खिलाफ कौन सा वैक्सीन काम करेगा, इसके खिलाफ कौन सी दवाई काम करेगा, इस क्या इसके सामने हमारे पुराने जो हथियार थे सोशल फिजिकल डिस्टेंसिंग वगैरह, उससे काम चलेगा नहीं चलेगा। तो गेम जो है नया गेम शुरू हो जाएगा। और ये जो हमारी इस वक्त की गेम है जहाँ पर एक हिसाब से हम वैक्सीन के ज़रिए कुछ हद तक इसके ऊपर काबू पाए थे, तो वो बात ख़त्म हो जाएगी।
खबरों को और विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट NewsClick पर लॉगिन कीजिए और हमें ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो कीजिए।